तो आप भी चाते हूं कि आपकी भी हालत इनके जैसी बनकर ना रह जाएं तो वीडियो को अन तक जरूर देखना तो प्रभुश्री राम जी की पिता का नाम था दश्रत दश्रत की पिता का नाम था अज अज की पिता का नाम था नाभाग नाभाग की पिता का नाम था ययाती ययाती की पिता का नाम था नहुश नहुश की पिता का नाम था अंबरिशी अंबरिशी की पिता का नाम था प्रशुष्रुक प्रशुष्रुक के पिता का नाम था मरू तो मरू के पिता का नाम था शिग्रक शिग्रक के पिता का नाम था अग्निवर्ण अग्निवर्ण के पिता का नाम था शुदर्शन शुदर्शन के पिता का नाम था शंखन शंखन के पिता का नाम था प्रवध प्रवर्द के पिता का नाम था अंचुमन, अंचुमन के पिता का नाम था दिलिप, दिलिप के पिता का नाम था भागीरत, ये वही भागीरत है जो गंगा को प्रत्वी पर लेके आए थे, जिसको भागीरती की राम से भी जाना जाता है, राजा भागीरत के पिता का नाम था कुकुष्थ की पिता का नाम था रगु ये रगु वही राजा है जिनके नाम पर ये रगुकुल पड़ा क्योंकि ये बहुती पराक्रमी और तेजस्वी राजती आज भी कहा जाता है कि रगुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाई पर बचन न जाए तो राजा रगु की कि पिता का नमता राजा सुसंदी, राजा सुसंदी कि पिता का नमता राजा मांधाता, मांधाता कि पिता का नमता युवा नाश्री, युवा नाश्री कि पिता का नमता दुंदुमार, दुंदुमार की पिता का नाम था त्रिशंकु, राजा त्रिशंकु की पिता का नाम था राजा प्रथु, राजा प्रथु की पिता का नाम था अंडर्ण्य, अंडर्ण्य की पिता का नाम था राजा बान, राजा पान की पिता का नाम था विवस्वान, राजा मनु, राजा मरीची के पिता का नाम था ब्रह्मा जी तो इस हिसाब से हमारे प्रभुष्री राम जी ब्रह्मा जी की 49 फी पीडिया है 39 तो ज़्यादा सी ज़्यादा ये वीडियो शेर कीजिए क्योंकि आने वाला इतिहास ये नहीं बोलना चाहिए कि सनातनियों को मुगलो का इतिहास तो पता था और खुद का इतिहास नहीं पता था तो ज़्यादा सी ज़्यादे इस वीडियो को शेर कीजिए जैश्री राम